नमस्कार दोस्तों, YouTube channel OMPRAKASHBindAg पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, यह सामान्य कृषि का वीडियो अपने अगले बढ़ते क्रम में है। दोस्तों, हमारे चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर अवश्य जुड़ें और Telegram channel से भी जुड़े, जहां पर इस वीडियो के PDF उपलब्ध होता है, वहां से इसे प्राप्त कर सकते हैं। चलते हैं पहले प्रश्न पर। पहला प्रश्न है, पायरेथ्रम कीटनाशक किस पौधे से प्राप्त किया जाता है? क्रमशः ऑप्शन है नीम, दूसरा है गुलदाउदी, तीसरा ऑप्शन है तंबाकू, चौथा है डेसरी, चौथा है डेरिस स्पेसीज। तो इसका सही ऑप्शन बी है गुलदाउदी। अगला प्रश्न है, जैविक वर्गीकरण के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? क्रमशः ऑप्शन है पहला कार्ल लीनियस, दूसरा है हेम सिंह पृथ्वी, तीसरा है अरस्तु, चौथा है लियोनेल डी डी निसविले। तो इसका सही ऑप्शन सी है अरस्तु, अर्थात जो बायोलो बायोलॉजिकल टेक्सोनॉमी के जनक हैं, फादर हैं, अरस्तु हैं, और टेक्सोनॉमी के केवल कार्ल लीनियस हैं। अगला प्रश्न है, ऑल ग्रीन किसकी वैरायटी है? क्रमशः ऑप्शन है पहला प्याज, दूसरा है मूली, तीसरा है शलजम, चौथा है पालक। क्रमशः ऑप्शन एक बार फिर से, प्याज पहला है ऑप्शन प्याज, दूसरा है मूली, तीसरा ऑप्शन है शलजम, चौथा ऑप्शन है पालक। यहाँ पर किस्म बताना है कि ऑल ग्रीन किसकी किस्म है। तो इसका सही ऑप्शन डी है पालक, यह पालक की किस्म है। अगला प्रश्न है, अमरूद की किस्म लखनऊ उनचास को और किस नाम से जाना जाता है? अर्थात लखनऊ उनचास का अन्य नाम भी यहाँ पर बताना है जो ऑप्शन में दिया गया है। पहला ऑप्शन है इलाहाबाद सफ़ेदा, दूसरा है सरदार, तीसरा ऑप्शन है हरिजा और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन बी है सरदार, अर्थात लखनऊ उनचास को सरदार के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न, आंवले के किस किस्म में एकांतरण एकांतर फलन की समस्या पाई जाती है?
क्रमशः ऑप्शन है, पहला है कंचन, दूसरा है एन ए फोर नरेंद्र आंवला चार, तीसरा ऑप्शन है चकैया, चौथा ऑप्शन है कृष्णा। तो इसका सही ऑप्शन सी है चकैया। इसमें इस प्रकार की समस्या है, होती है कि एक साल फल आते हैं, अगले साल नहीं आते, फिर अगले साल आते हैं, फिर अगले साल नहीं आते हैं, अर्थात एक साल के अंतर पर इसमें फ्रूटिंग देखने को मिलती है। अगला प्रश्न है, अनार की किस्म गणेश कहाँ की प्रसिद्ध किस्म है? क्रमशः ऑप्शन है पहला महाराष्ट्र, दूसरा है बंगलौर, तीसरा राजस्थान, चौथा है बिहार। तो इसका सही ऑप्शन महाराष्ट्र है। इसका सही ऑप्शन महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है, रंगीन फलों में कौन सा परिरक्षक काम में लेते हैं? क्रमशः ऑप्शन है पहला सोडियम बेंजोएट, दूसरा ऑप्शन है पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट, तीसरा ऑप्शन है सोडियम बेंजोएट एवं पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन ए है सोडियम बेंजोएट। अगला प्रश्न है, संकर टमाटर की बीज दर है, अर्थात जो हाइब्रिड टोमेटो है उसका सीड रेट कितना प्रति हेक्टेयर होता है, यहाँ पर बताना है। क्रमशः ऑप्शन है पहला है 200 ग्राम प्रति हेक्टेयर, दूसरा ऑप्शन है 100 ग्राम प्रति हेक्टेयर, तीसरा ऑप्शन है 300 ग्राम प्रति हेक्टेयर, चौथा है 150 ग्राम प्रति हेक्टेयर। तो इसका सही ऑप्शन डी है 150 ग्राम प्रति हेक्टेयर। कभी-कभी ऑप्शन में 100 से 150 ग्राम प्रति हेक्टेयर देखने को भी मिलता है हाइब्रिड टोमेटो का सीड रेट। अगला प्रश्न है, भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान Indian Institute of Spice Spices Research कहाँ स्थित है? क्रमशः ऑप्शन है पहला नागपुर महाराष्ट्र, दूसरा है तबीजी अजमेर राजस्थान और तीसरा ऑप्शन है केसरगोड केरल, चौथा ऑप्शन है कालीकट केरल। तो इसका सही ऑप्शन डी है कालीकट केरल।
अगला प्रश्न है, साल्विया किसकी प्रसिद्ध किस्म है? क्रमशः ऑप्शन है पहला मटर, दूसरा ऑप्शन है मक्का, तीसरा ऑप्शन है तरबूज, चौथा ऑप्शन है मूंगफली। तो इसका सही ऑप्शन ए है, यह मटर की प्रसिद्ध किस्म है जो इसे फली सहित भी खाया जा जाता है। अगला प्रश्न है, देश में सबसे बड़ा कॉफी का उत्पादक राज्य है। क्रमशः ऑप्शन है पहला केरल, दूसरा है कर्नाटक, तीसरा है हिमाचल प्रदेश, चौथा है असम। तो इसका सही ऑप्शन बी है कर्नाटक। अगला प्रश्न, गन्ने की रैटून फसल कितनी बार लेने की सलाह दी जाती है? क्रमशः ऑप्शन है पहला एक बार, दूसरा ऑप्शन है दो बार, तीसरा ऑप्शन है तीन बार और चौथा ऑप्शन है चार बार। तो इसका सही ऑप्शन ए है एक बार। अगला प्रश्न है, किसमें परागण क्रिया हाथों द्वारा की जाती है? अर्थात जो पॉलिनेशन का कार्य है वह हाथों द्वारा किया जाता है, किसमें किया जाता है? यहाँ पर ऑप्शन है, क्रमशः ऑप्शन है पहला आम, दूसरा है अंगूर, तीसरा ऑप्शन है पपीता, चौथा ऑप्शन है खजूर। तो इसका सही ऑप्शन डी है, यह खजूर में प्रक्रिया की जाती है हैंड पॉलिनेशन। अगला प्रश्न है, किस प्रकार के पौधों में जल उपयोग दक्षता वाटर यूज एफिशिएंसी सबसे अधिक होती है? क्रमशः ऑप्शन है पहला कैम, दूसरा ऑप्शन है सी फोर प्लांट, तीसरा ऑप्शन है सी थ्री प्लांट और चौथा ऑप्शन है इन सभी में। तो इसका सही ऑप्शन ए है, कैम प्लांट में यह सबसे अधिक होता है जल उपयोग दक्षता। अगला प्रश्न है, अंकुरित बीजों में शर्करा पाई जाती है, अर्थात जो जर्मिनेशन होता है, जर्मिनेशन वाले सीड में किस प्रकार की शुगर पाई जाती है? यहाँ पर ऑप्शन में दिया है, उसे बताना है। क्रमशः ऑप्शन है पहला लैक्टोज, दूसरा है गैलेक्टोज, तीसरा ऑप्शन है सुक्रोज, चौथा ऑप्शन है माल्टोज। तो इसका सही ऑप्शन डी है माल्टोज।
अगला प्रश्न है, मक्का का पीला रंग किसके कारण होता है? अर्थात जो मक्का होता है वह पीला रंग देखने को मिलता है, वह किसके कारण होता है? क्रमशः ऑप्शन है पहला कैरोटीन, दूसरा है जियाजेंथिन, तीसरा ऑप्शन है कैरिकाजेंथिन और चौथा ऑप्शन है लाइकोपिन। तो इसका सही ऑप्शन बी है जियाजेंथिन द्वारा मक्का पीला होता है। अगला प्रश्न, अल्प दिवस पादप अर्थात लघु दिवस पादप शॉर्ट डे प्लांट है, यहाँ पर बताना है। ऑप्शन है क्रमशः धान, दूसरा ऑप्शन है सोयाबीन, तीसरा ऑप्शन है गेहूं, चौथा ऑप्शन है ए और बी दोनों। तो इसका सही ऑप्शन डी है ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है, C six H twelve O six plus six O two arrow C six C O two plus six H two O प्रदर्शित करता है। अर्थात जो ये समीकरण दिया गया है यह किसको प्रदर्शित करता है? क्रमशः ऑप्शन है प्रकाश संश्लेषण अर्थात फोटोसिंथेसिस को, दूसरा ऑप्शन है श्वसन को अर्थात रिस्पायरेशन को, दूसरा ऑप्शन है श्वसन अर्थात रिस्पायरेशन को, तीसरा ऑप्शन है ऑक्सीकरण को, चौथा ऑप्शन है भोज्य पदार्थों का स्थानांतरण को। अर्थात यह जो इक्वेशन है, जो समीकरण है, यह किसको प्रदर्शित करता है इसमें बताना है। तो यहाँ पर इसका सही ऑप्शन बी है, यह श्वसन को यह प्रदर्शित करता करता है, दर्शाता है। इसका सही ऑप्शन बी है। यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट टूट रहा है जिसमें जिसमें हम <clears throat> क्या प्राप्त हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड और जल प्राप्त हो रहा है। अगला प्रश्न है, बैगन का छोटी पत्ती रोग लिटिल लीफ डिजीज किसके कारण होता है? जो ब्रिंजल का लिटिल लीफ डिजीज होता है यह किसके कारण होता है? क्रमशः ऑप्शन है पहला माइकोप्लाज्मा, दूसरा है जीवाणु, तीसरा है कवक, चौथा है ए सभी।
तो इसका सही ऑप्शन ए है माइकोप्लाज्मा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस के कारण होता है? अर्थात इसमें से उस डिजीज को बताना है जो उसका कारण होता है, काज होता है, वह वायरस होता है, अर्थात विषाणु होता है। तो क्रमशः ऑप्शन है, पहला है खुरपका मुंहपका, फुट एंड माउथ डिजीज, दूसरा ऑप्शन है थनैला, तीसरा ऑप्शन है एंथ्रैक्स, चौथा ऑप्शन है टीबी। तो इसका सही ऑप्शन ए है खुरपका मुंहपका, जिसे फुट एंड माउथ डिजीज कहते हैं। दोस्तों यह वीडियो का लास्ट प्रश्न था। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और इसका वीडियो, इस वीडियो का PDF प्राप्त करने के लिए Telegram channel से अवश्य जुड़ें, वहाँ पर इस वीडियो का PDF उपलब्ध होता है।